नमस्कार दोस्तों, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने चैनल गवर्नमेंट जॉब गेट में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताने जा रहा हूँ NSTFDC की सीधी भर्ती के बारे में, यानी कि Ministry of Tribal Affairs की सीधी भर्ती के बारे में। दोस्तों दोस्तों इस भर्ती का नोटिफिकेशन जारी हो चुका है। यदि आप चाहते हैं कि प्रत्येक सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन सबसे पहले आपको प्राप्त हो तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा। इससे आपको फ्री में सरकारी नौकरी की नोटिफिकेशन मिलती रहेगी और आप इस प्रकार किसी भी रिक्रूटमेंट की इन्फॉर्मेशन मिस नहीं कर पाओगे जो इस चैनल के माध्यम से आपको शेयर की जाती है। दोस्तों, इस चैनल के माध्यम से आपको इंडिया के हर क्षेत्र की सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन अपडेट सबसे पहले दी जाती है। आज की भर्ती के लिए दोस्तों आप इंडिया में कहीं से भी अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप आठवीं पास है या दसवीं पास हैं तो इस भर्ती के लिए आप अप्लाई कर सकते हैं। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ व्हाट्सएप या फेसबुक के माध्यम से भी जरूर शेयर कीजिएगा। दोस्तों, आज की इस भर्ती के लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है, यानी कि प्रेस्क्राइब्ड एप्लीकेशन फॉर्म भर के अप्लाई करना है दोस्तों। और आइए बात कर लेते हैं इस भर्ती से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन के बारे में। तो जी हाँ दोस्तों, ये भर्ती होने जा रही है NSTFDC में। दोस्तों सीधी भर्ती होने जा रही है और NSTFDC का पूरा नाम है National Scheduled Tribe Finance and Development Corporation. दोस्तों ये Ministry of Tribal Affairs में आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का। दोस्तों इसमें Direct Recruitment होने जा रही है दोस्तों, और इसमें रिक्रूटमेंट होने जा रही है एमटीएस की, यानी कि मल्टीटास्किंग स्टाफ की। ज़्यादा दोस्तों इस पोस्ट के लिए क्वालिफिकेशन की बात है, इस भर्ती के लिए शैक्षणिक योग्यता की बात है तो कैंडिडेट आठवीं पास होना चाहिए या दसवीं पास होना चाहिए। दोस्तों आपने आठवीं पास कर रखा है तो भी आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं, और यदि आपने दसवीं पास कर रखा है तो भी आप इस भर्ती के लिए अप्लाई कर सकते हैं। जहाँ तक आयु सीमा की बात है, एज लिमिट की बात है, तो इसमें सत्ताईस साल तक एज लिमिट है दोस्तों। और जहाँ तक अपर एज रिलैक्सेशन की बात है तो age relaxation as per rules दिया जाएगा। इस भर्ती में जहाँ तक सैलरी की बात है तो आपको बहुत अच्छी सैलरी मिलेगी दोस्तों। आपका पे स्केल होगा अठारह हज़ार आठ सौ से लेके बहत्तर हज़ार नौ सौ। जहाँ तक फीस की बात है तो जनरल और ओबीसी को दो सौ रुपये पेमेंट करनी है दोस्तों फीस की, और S C S T P W D के लिए दोस्तों फीस एग्जेम्प्टेड है, यानी कि इस कैटेगरी के कैंडिडेट को कोई भी फीस पे नहीं करना। जहाँ तक लास्ट डेट की बात है दोस्तों तो एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में प्रकाशित होने के पंद्रह दिन के अंदर दोस्तों आपको इस भर्ती के लिए अप्लाई करना है, और इसका डिटेल मैं आपको आगे जाके बताऊंगा दोस्तों। जहाँ तक सिलेक्शन प्रोसेस की बात है तो इसमें टेस्ट होगा दोस्तों, और जैसे बताया कि इस भर्ती के लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है दोस्तों, इसके लिए एक प्रेस्क्राइब्ड एप्लीकेशन फॉर्म है, ये फॉर्म भर के आपको अप्लाई करना है। दोस्तों इस भर्ती से रिलेटेड आगे की इन्फॉर्मेशन के लिए मैं आपको ले चलता हूँ ऑफिशियल नोटिफिकेशन पे। तो जी हाँ दोस्तों, ये रहा इस भर्ती का ऑफिशियल नोटिफिकेशन। दोस्तों जैसे बताया कि इस भर्ती के लिए आपको ऑफलाइन अप्लाई करना है, इसके लिए एक प्रेस्क्राइब्ड एप्लीकेशन फॉर्म है दोस्तों। एप्लीकेशन फॉर्म आप सामने देख सकते हैं, इसमें बारह तेरह पॉइंट है दोस्तों, ये सारे पॉइंट आपको भर के भेजना है दोस्तों। पहले पॉइंट में आपको लिखना है कि आप किस पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो आपको लिखना है मल्टीटास्किंग स्टाफ। दूसरे पॉइंट में दोस्तों आपको अपना नाम लिखना है ब्लॉक लेटर्स में। तीसरे पॉइंट में आपको अपने फादर का नाम लिखना है दोस्तों। चौथे पॉइंट में आपको अपनी जन्म तिथि लिखनी है। पांचवें पॉइंट में आपको अपना एड्रेस लिखना है दोस्तों, परमानेंट एड्रेस, और अपना फ़ोन नंबर तथा ईमेल आईडी लिखना है। छठवें पॉइंट में कॉरेस्पॉन्डेंस एड्रेस, यानी कि जिस एड्रेस पे आप अभी रह रहे हैं उस एड्रेस को आपको यहाँ पे लिखना है। सातवें पॉइंट में दोस्तों आपको अपनी क्वालिफिकेशन के बारे में लिखना है, कौन सी क्लास तक आप पढ़े लिखे हैं दोस्तों। आठवें पॉइंट में आपको अपनी कैटेगरी लिखनी है, S C S T, O B C, general, P W D या ई डब्ल्यू एस, जो भी आपकी कैटेगरी है। नाइन्थ पॉइंट में आपको अपना एक्सपीरियंस के बारे में लिखना है दोस्तों। दसवें पॉइंट में आपने नेशनलिटी लिखना है इंडियन। और ग्यारहवें पॉइंट में आपको अपने रिलीजन के बारे में लिखना है, आप किस रिलीजन से हैं दोस्तों। बारहवें पॉइंट में आपको अपना जो डिमांड ड्राफ्ट है दोस्तों उसका डिटेल देना है, डीडी नंबर लिखना है, किस डेट का डीडी है और कितने अमाउंट का डीडी है, किस ब्रांच से किस बैंक से दोस्तों इशू हो रखा है, बैंक का डिटेल लिखना है दोस्तों। और तेरह पॉइंट में यदि आप कोई और इन्फॉर्मेशन दे, देना चाहते हैं तो आप यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं। दोस्तों इस भर्ती का लोकेशन नई दिल्ली है और इस भर्ती के लिए वेबसाइट्स हैं दोस्तों। पहली वेबसाइट है W W W dot N S T F D C dot N S C dot in और दूसरी वेबसाइट है H T T P colon slash slash W W W dot N S T F D C dot net पे जाके आप इस भर्ती का डिटेल इन्फॉर्मेशन देख सकते हैं। दोस्तों इस भर्ती की लास्ट डेट है पंद्रह दिन के अंदर दोस्तों आपको अप्लाई करना है, एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में प्रकाशित होने के अंदर दोस्तों। और ये रोजगार समाचार 26 दिसंबर से लेके 1 जनवरी 2021 वाले एम्प्लॉयमेंट न्यूज़ में प्रकाशित हो रखा दोस्तों। इसके हिसाब से दोस्तों आप इसकी डेट्स कैलकुलेट करके अप्लाई कर सकते हैं। और दोस्तों ये भर्ती के नोटिफिकेशन का लिंक मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन पार्ट में दे रखा है, आप लिंक वहाँ से ओपन करके पूरा नोटिफिकेशन पढ़ सकते हैं। तो दोस्तों ये था इस भर्ती का शॉर्ट डिटेल। इनकेस आप इस भर्ती में इंटरेस्टेड हैं और अप्लाई करना चाहते हैं तो इसकी जनरल कंडीशन तथा एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को ध्यानपूर्वक पढ़ने के बाद और समझने के बाद ही अप्लाई कीजिएगा। आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ इस वीडियो को अपने दोस्तों और जानकारों के साथ व्हाट्सएप या फेसबुक के माध्यम से भी जरूर शेयर कीजिएगा। यदि आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कर लीजिएगा ताकि सरकारी नौकरी की इन्फॉर्मेशन और अपडेट सबसे पहले आपको प्राप्त हो। दोस्तों आप सभी को बहुत बहुत शुभकामनाएं। Thank you so much.